सिक्षार्थियो नमस्कार NIOS के स्टूडियो में मैं डॉक्टर पतंजिले मिश्रा आपका हारदिक स्वागत करता हूँ आज जिस विशय पर परिचर्चा करने के लिए हम लोग यहां उपस्थित हुए हैं वह विशय है भारत में भाषा नीतियां इवं त्री भाषा सूत्र इस विशय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ उपस्थित हैं मिजोरम विश्व विद्याले में सहायक प्रफसर के रूप में कारेरत डॉक्टर कृष्णकान त्रिपाठी डॉक्टर त्रिपाठी आपका हम स्टूडियो में हार्दिक स्वागत करते हैं और नमस्कार नमस्कार सिक्षात्रियों आज हम काफी रोचक विशय पर चर्चा करें जी मिश्व जी बहुत धन्वाद काफी महत्पूर प्रसन आपने किया है भासा नीती तो जो हमारी राष्टी नीत होती है उसका एक हिस्सा है जो यहां पर हमारा जो विशय है भारत में भासा नीती आपनाया है और हम इस पर चर्चा बाद में करेंगे पहले हम चर्चा करत राष्ट्री और अंतर राष्ट्री समवाद हे तू इस पष्ट भासा नीत का निर्माड किया है जो हमारे संप्रेशन की भासा क्या होगी देश के अंदर हमारे जो संपर्क हैं पत्रा चार है उसकी भासा क्या होगी और अंतर राष्ट्री स्तर पे हम किस भासा में संपर्क करेंगे और हमारे प्रशासन की भासा क्या होगी इसनि discussions भातों से जो जड़ा हुआ निर्णा है उसको भासा नीत कहा जा सकता है साधार सब्सब्दों में राजनेटिक दिर से भासा एक महत्पूंष सक्ति है और हमारे दिसमें राज्यों पॉइंट रहा है भासा एक ससक्त सामाजिक वा राजनेतिक पहचान होती है और इसका उधारन की रूप में हम बंगलादेश का जन्द कैसे हुआ आप जानते हैं कि पहले तो भारत का बटवारा होता है धार्मिक आधार पर उसके बाद पाकिस्ता का बटवारा होता है भासा क है भासा राजनेतिक अस्मिता हैं और सवाजिक का मुद्धा है भासा नीति सिक्षा नीत का एक अनिवार तत्त ही नहीं वरन इसका आधार भी होती है भासा नीत के आधार पर हमारा का निरधारत हो जाती है गुडवत्वत्ता पूर्ण सिक्षन पार्टव् ingredient का प्रिकासन कक्षा में अनुदेशन का माध्यमाधी तद देश की भासा की नीद के आधार पर ही तै होते हैं और भासा नीद से कैसे सिक्षा बदल जाती है इससे हम 1835 के मैकाले बिरॉड़ पत्र से समझ सकते हैं सुनता से पूर भी भासा से समंधित राष्टी नीद पर कार सुरू हो चुका था भारत जैसे अनोखे बहुवहासी देश में यह कार आसान ना था सभी देशों में किसी एक यह कुछ भासाओं को लेकर नीट निद भासा की गई है हमारे बाष्टी नीद इसमच्ट की गई है सम मध्धान के इसाब से समापनित काूण काूणस्य विदेश हैं और क्या उसमें लिखा है यहां इस पर चरचा करते हैं समयधानिक प्रवाधान जो है बहुत महत्पोन होते हैं विशेशकर भाषा के संदर्ख में हम बात करें किसी वी देश में समयधान तो सभी नीतियों का आधार है तो भासा से समझेट जो नीतियां है उसमें हम अनुच्छेत जो विशेश भासा से जोड़े हुए अनुच्छेत हैं एक नजर उसके डालते हैं तो सरवर्थम अनुच्छेत 29 के खंड एक के तहट भारत के प्रतेक नागरिक को अपनी भासा लिपी और संस्कित के सनक्षण का मौलिक अद्कार प्राप्त है और ऐसे धारन मिलते भी हमने पिछली चर्चा में देखा कि बराग घाटी में भासा के सनक्षण के लेकि कितना विवाद हो गया और लोगों की जान चली गए 11 लोगों की जान गए तो ये 29 में हमें ए एक्षिक संस्तान इस्थापित और पर सासित करने का अद्कार प्राप्त है और तीस के खंड दो में राज अलफ संखिक संस्तानों को अंदान देने में धर्म या भासा के आधार पर भीद नहीं करेगा यहां पर एक बात इसपर्ष्ट करना चाहेंगे कि विभिन राज्यो में जो अलफ संखिक संस्तानों के स्थापना और उन्हें अंदान देने की जो परंपरा है उसमें अलफ संखिक धर्म के आधार पर जो अलफ संखिक हैं उन संस्तानों के लिए तो इसपर्ष्ट नितियां बनाएंगे हैं लेकिन भासाई अलफ संखिक संस्तानों की पहचान करना और उनको अंदान देना इन से समंधित इसपश्ट नितिया नहीं दिखाई दे रही है इसका मतलब लोग साब केवल अलप संख्यक शब्त जो है धार्मी का अधार पर नहीं दारत कि अधार्म से जुड़ा हुआ है भाशा से भी जुड़ा हुआ है झे इसे संगी वहासा जो हुआरी है समयधान में इषपर्ष ग्रूपी से लिखा है अनुछ. तीनसातालईस में की हिंधी भारत की राज वहासा होसर की गई है उसमें और फोघ। थीनसाटाली 2 माध्यम से अंग्रेशीं 15 व felt के लिए भारत की राजimana स्विकार की गई राज भासा दिनीम 1963 के द्वारा पंदा वर्स की वंद को स्वाप्ट कर दिया गया है इस परकार यह दोनों ही अनुच्छित इस्थाई हो गए हैं और अंग्रेजी और हिंदी हमारी राज भासा हो गई समयधान के अनुच्छी तीन सो पैतालिस राज अपने छेतर सीमा में भोली जाने वाली भासा या भासाओं को सासकी प्रियोगी भासा के रूप में अंगिकार कर सकते हैं और इस भासा को छेतरी भासा की संग्या दी गई है समयधान में अनुच्छी तीन सो पचास कोई विए अपनी विथा के निवारण ही तो किसी संग या का अधिकारी हो कि अंदर सरकार से जुड़ा हुआ अधिकारी हो या राज सरकार से जुड़ा हुआ अधिकारी हो अगर हमें कोई प्रात्रा पत्र देना है तो हम उसे राज की भासा में दे सकते हैं और संग की भासा में दे सकते हैं लेकिन राज्य की छेतरी भासा है, तो इसमें भी दे सकते हैं, तो राज्य द्वारा स्विकार की भासा हो और संग द्वारा हो, उनमें अव्यवेदन दिया जा सकता है, मात्र भासा में अंदेशन की भी वश्ता हमारे समिधान में दी गई है, जो जिसे अनुच्छे 350 का आ है, उसमें राज्य और इस्थानी प्रादिकरण भासाई अलब संख्यक बच्चों के लिए, पात्मी के इस तर तक मात्र भासा में अंदेशन की वश्ता का प्रियास करेंगे, इसे अन आयोगों द्वारा भी समस्तिक की गई है कि छितरी भासा, मात्र भासा के रूप में अंदेशन की भासा रहे, लेकिन जो जनजाती बच्चे हैं और जिनकी भासा छितरी भासा नहीं है, तो उनके लिए कमके लिए, कम से कम धोस बरस तक उनकी भासा में अनदेशन हो, छिछःक को बाचीद करके उनको पढ़ाए, उसके बाद हमारी छितरी भासा की माद्धिम से वो पढ़ने लगे हैं तो ऐसी भी संस्ती पहले की जा चुकी हैं तो वहां यहां समिधान में भी अलसंख्यक जो भासाई अलसंख्यक हैं उनके बच्चों के लिए मात्रभासा मान देशन की विस्ता करने के लिए कहा गया है अनुच्छे 350 के खंडबा में भारत के के लिए विशे सदकारी नियुक्त कर सकते हैं समिधान की छटवी अनसूची के माध्यम से स्वासासी जिलों को प्रात्विंग विद्याला इस्थापित करने और उनमें अंदेशन की भासा तै करने का अधिकार प्राप्त है इस स्वासासी जिले मुक रूप से जो पुरु अपने एक काउंसल बना के काम करते हैं उनमें वो प्राथिंग विद्याले भी स्थापित कर सकते हैं और उनके जो विद्यालियों में और नेशन की भासा क्या होगी उनकी भी उनका निर्ने उख्वें स्वें कर सकते हैं समधान की आठवियन सूची में बढ़ने 22 भासाओ नीत अपनाई गई है सभी भासाओं को यहाँ पर महत दिया गया है जैसे आठवियन सूची में जैसे असमी है बंगला है डोगरी है गुजराती है हिंदी है कंणड है कस्मीरी है कॉंकडी है मैथली है मल्यालम मरिपुरी मराथी नेपाली ओडिया पंजाबी संस्कृत संथ अधाली सिंधी तमिल तेलगू और उर्दू इन 22 भासाओं को इस्थान सम्मिधान की आठवियन सुचीम दिया गया है और भार सरकार इनकी विकास में सहयो करती है और जो सम्मिधान का मूल पार्ट था उसमें 14 भासाओं थी आज भासाओं बाइस हो गई है आठ भासाओं और लगबाग 40 भासाओं है उत्यान को जोडने का प्रियास किया जा रहा है बोच्पूरी के जिसके बहुत कॉम्प्लेक्स में इसलिए भी कॉम्पलेक्स हो जाता है कि सिक्षा मूल आधार है हमारे ॎल्य देश के डवलपमेंट का और सिक्षा निर्वर करती है भाषा किस भाषा में सिक्षा दी जाए पिछली चर्चा में हमने देखा कि भाषा और सिक्षा दोने एक दूसरे जोड़े हुए है इसके अंतर संबंदों को जरा से हमारे विद्याले और भाशा है, दोनों के विद्याले और भाशा है, दोनों के विद्याले और भाशा जोड़ा हुआ है, तो भाशा नीती के द्वारा भाशा या भाशाओं के प्रियोग, एक भाशा या कई भाशा प्रियोग प्रवरतन चिछा सम्मंदत कोई भी आयोग या समिती भासा पर विचार जरूर करते हैं। जिसके निश्कर सुद्रूप में हमारी भासा नित इस प्रकार बनी है। शिक्षा के माध्यम के लिए माध्रिभासा या छेत्रिभासा हो और भासा सिक्षा में तिरिभासा सूत्र अपनाएगा यह तिरिभासा सूत्र क्या है इस पे हम अभी ही चर्चा करते हैं तिर्वासा सूत्र की जो प्रश्ट भूह में इस प्रकार है सर्वर्थम राधा किष्ण आयोग जो प्रथम सिक्षा बेब सुनता के बाद प्रथम आयोग है निमाना की भारत की सिक्षा विवस्ता में कम से कम तीन भासाओं की आप सकता है और सुझाओ दिया कि उच माधमिक और विश्विद्याले इसतर पर विद्यारतियों को तीन भासाओं में डक्ष बनाया जाना चाहिए वे तीन भासा हैं छेत्री भासा संग्ये भासा अंग्रेजी उसमें हिंदी को ही संग्यी भासा का दर्जा प्राप्ष था अंग्रेजी सिर्फ पंदा बर्स के लिए ती इसलिए उन्होंने तीन भासा है ये संग्यी भासा का इसी को त्री भासा सूत्र के नाम से जाना चाहिए अभी इसमें त्री भासा सूत्र उन्होंने त्री भासा सूत्र जो दिया गया वो बाद की नीत में आया है अच्छा प्रिस्ट भूम भी बनाएंगे थे उसके विए जैसे 1949 में ही राज्यों के सिक्षा मंतरियों के सम्मिलन में मात्र भासा के माध्यम सेंदेशन का पक्ष रखा गया तो यहां भी आवसकता है मैसूस की तीन भासा का सिक्षण हो 1961 में केंदी सिक्षा सलाकार परसत ने एक भासा सूत्र का प्रिस्ताव रखा तीन भासाओं से जोड़ा हुआ था 1961 में राज्यों के मुक्ष मंतरियों की बैठक में एक तीन भासा सूत्र पर एहम सेहमत बनती है और 1964 चाँचट में जो कोठारी आयोग ने भी जो महत्पून आयोग है ने निम्नमाद्मिक स्तर कप्षा आठ और से दस तक के पाठ चर्या में तीन भासाओं के सामिल करने के सुझाव दिया था उन्हों ने और हिंदी चित्रों में जहां पे बह Mythical हो हो और एंग्रेस्त बहकरूप में हिंदी के अलावा जो आधनिक भारती भासा हो उसका सेक्ष्ण होना चाहिए आयोग ने माना कि चौता विकलप भी दिया और उन्होंने कहा कि सास्त्री भासा की रूप में संस्केतिया तमिल भी पढ़ी जा सकती है तो इस प्रिकार ये चार भासा का एक सुत्र बनता है 1968 में त्रिभासा सुत्र राश्टी नीद की रूप में सामने आता है इस प्रेश्ट भूम में कई आयोग और बैटकों में जो निर्ने लिये गए उनके आधार पर 1968 की जो सिक्षा नीत है राश्टी सिशा नीत 1968 में सभी राज्यों को त्रिभासा सूत्र अपनाने और पूर्ण उर्जा से लागू करने का निर्देश दिया गया हिंदी छेत्र में दच्छन भारती भासाओं को और गैर हिंदी भासी राज्यों में हिंदी को तीन भासाओं में प्रात्मिक्ता देने के प्राधान किया गया राश्टी नीत 1986 जो अदतन कही जा सकती है अभी हमारी राश्टी नीत आनी है तो अभी तक 1986 औ 1992 में जो इसका परवर्ड मोडिफिकेशन हुआ है उस नीत के तहट राश्टी सिक्षानीट 1986 पुना 13 सुट्र को अधिक घंभीटा से लाउग करने पर बल दिया गया इस नीत के दोए 13 सुट्र को राज्जियों के माजमिक सिक्षा परसद दोए हन्यवार बनाने का प्रस्ताव रखा गया नीत में कहा गया कि जो राज के मादमी सिच्छा परसद हैं वो अनिवार रूप से इसको अपने राज में पालन करवाएं सुत्र का बच्चों में अनभारती भासाओं के लिए और गैर हिंदी राज्यों में लिए केंदी शेता की प्राबधन किया गया राज परशदों द्वारा विभिन भासाओं के सिक्षण के उद्देशों को सुनिश्चित करने और विद्यार्थियों में परतिक भासा के दक्षता के स्थर को विनिद्दिश्ट करने का सुजह हो दिया गया कि जो राज परशद है वो किस भासा को पढ़ाने का क्या उद्देश है यह सुनिश्चित कर ले और बच्चों में भासा की दक्षता की इस्तर क्या होना चाहिए जैसे कई राज्यों में तीसरी जो भासा होती है उसमें बच्चे न लिख पाते हैं न बोल पाते हैं तो इसमें भी कहा गया कि परतेग भासा का एक मुल्यांकन का इस्तर भी तै करें त्रिवासा सूत्र में जो नीत है इसमें बाद में भी जो हमारा राश्टी पाटचर्या की रूप रेखा है 2000 में आई और 2005 में जो NCRT से पबलेश होती है महत पूर्ण दस्तावेच है उसमें त्रिवासा सूत्र के महत को इसपर्ष करते विए तीन भासाओं के सिक्चन का प्रस्ताव रखा गया अच्छा दोनों दस्तावेचो में एंचेफ 2005 राजनितिक संप्रेशन वा संयोजन की दर्श ही त्रिवासा सूत्र का समर्थन नहीं करता है जो एक नेशन इंटिक्रेशन के कारण भी त्रिवासा सूत्र को महत दिया जाता है शुरुआत तो इसी प्रकार से होई थी जी एंचेफ 2005 बहु भासक्ता के सरक्षन बच्चों के संग्ञान अत्मक वा सेक्षिक विकास में लावकारी मानता है त्रिवासा सूत्र को कि अधिक भासा हैं हम जानेंगे तो अधिक तरिके से हम अपने इनफ्वर्मेशन को प्रोसेस कर पाएंगे और हम अधिक ग्यान परात्त कर सकते हैं भाशा है चुकि सिदे ज्ञान कोगनेशन से जुड़ी हुए होती है कह सकते हैं कि लैंगोज दे विंडो आफ नॉलिज सो भारत में जैसे बहुत भासिक देश में तरी वहासा सूत्र एक उत्तम आउसदी है पर प्रियोग नीमत रूप से कभी भी नहीं किया गया बहुत से राज्यों में इसको सीर सिर्वारती भासाओं को स्थान में वह नहीं था हो पाया जैसे विभिन राजियों में नाम के लिए तीन भासाओं के सिक्षण की विस्ता तो की पर इसके तत्त को नहीं समझा तमिल्लाडू राज ने इसका इस्पष्ट ब्रोथ किया फल सुरूप एक मात्र भारत का राज है जहां त्रिभासा सुत्र को इथारत रूप से लागू करने वाले नमोदे विद्याले स्थापित नहीं हो सके नमोदे विद्याले बच्चों को एक आवासी विद्याले का कंसेप्ट है किंद्री सरकार उसका पूरा फंडिंग होता है गरीब और दिहात की छेतर के बच् है अच्छे जबहों पर बच्चों को मल्दव की आप देख सकते हैं कि आयटी में और इन सस्तानों मेड मीशन में ले ले लेते हैं वह पड़ाई अच्छी होती है और ऐसे तमिल लाडू में इसे विद्याले नहीं तो इतरे नुक्सान है दियात के बच्चों का जहां पर अग्रामेड छेत्रों के बच्चों को अरक्षण प्रदान किया जाते हैं उत्तर प्रदेश में जैसे हिंदी भासी राज्य हैं अंग्रेजी वा संस्कित और हिंदी तीन भासाओं का अपना सुत्र को चलाया और दच्छन भारती मासाओं को इस्थान नहीं दिया गया जिर्म में जो हैं अंग्रेजी वा हिंदी है तो वहां पर जैसे चहत्रइए भासा हो सकते हैं अगर उन तरल की समिश्या है जबकि रपावा सूत्स तीन से अधिक भासाओं के सिक्षण को निशिद नहीं करता है अगर आप तीन भासाओं पढ़ा रहे हैं जैसे मिजुरम का एक्जामपल दिया में जो हैं अंग्रेजी हिंदी है अगर आप अन आधुनिक भारती भासा को भी स्तान दे रहे हैं तेमिल, तेलगू, मल्यालम, असमी, मडीपुरी तो उसमें कोई परहेज नहीं है त्रिवासा सुत्र के अंसार त्रिवासा सुत्र को और अधिक सुक्ष्मता से और लोचनीता के साथ अपनाए जाना चाहिए इसमें फ्लेक्सबिल्टी थोड़ी बढ़नी चाहिए जैसे जहां भासाई अलब संक्यक बच्चों की सघंता है और उनकी भासा को राज़ की भासा की रूप में स्थान नहीं मिला है वहां जिलास तर पर त्रिवासा सुत्र को गढ़ा जाना चाहिए जैसे मैंने उधान दिया था कि मारा है, चकमा है या हमारे उत्तर प्रदेश में कहीं उर्दू भासी लोगी सघंता है या ब्रजभासा की लोगों सघंता है माना की ब्रजभासा को हिंदी की ही बोली माना जाता है लेकिन भोजपरी छेत्र है अगर भोजपरी छेत्र में मैंने खुद देखा ये एक अच्छा सुझाव हो सकता है जी ऐसा सोसासी जिलों में तो पसंभव है सामान जिलों में नहीं जबकि बहुआ सकता कि जिटल सानचना सिर्फ पुर्वत्र राज्यों में ही नहीं है जैसे उत्तर प्रदेश में मैंने पहले भी काबरज है अवधी है भोजपुरी है कन हम रहा नहीं है लखनोगी बहांसा को कह सकते है कि हिंदी हिंडी कह सकते हैं वहां के बच्चे से सिख्चक कहता है कि आपकी पुस्तक कहां है तो बच्चा जवाब देता है कि बह गई और अगर कानपुर छित्र का सिच्छक है बह गई का मतलब क्या समझेगा तो सिच्छक पूझता है कि क्या बाड आई थी तो बच्चे सब हसने लगे तो कि बाड का कोई समभवना नहीं उस छित्र में तो बगल में जो एक सिच्छक खड़े तो उन्हों नहीं कहा सर बह गई क्या मतलब होता है खो गई तो ये इतना सब्दावली का अंतर है बच्चों के सब्दावली में तो हम कैसे एक मानक भासाब को लेके चल सकते हैं रुक्त एक संरचना भाशा की कुछ इस परकार से होती है जो कि कई तरह की बहुत भासिकता और तमाम चीजों की वज एक विशिष्ट बात मैं आपसे जानना चाहूं का, वह यह है कि NCF 2005 में एक टर्म दिया बहु भासिक्ता, ने खा कि मल्टि लिग्मिलिजम यह बहुत पौन है, तो त्री भासा सूत्र के संदर्व में आप इसको कैसे देखते हैं, इसको एक अवसर के रूप में देखते हैं, इसको एक चनौती के रूप में देखते हैं, आप इसको कैसे देखते हैं? अभी तक तो बहु भासिक्ता का संप्रतिया है, इसको हम लोग समिस्या के रूप में देखते रहें. NCF 2005 के बाद इसमें एक नया पक्ष जोड़ता है कि एक आउसर है, हमें एक बहुता कोई आउसर समझना चाहिए, क्योंकि हमारे बीविन भासाओं से बच्चे आते हैं, और ये मैंने पहले भी कहा कि अधिक भासाओं को जानने से हम अधिक ग्यान की प्राप्टि कर सकते हैं, बासा ग्यान का माद्यम है, समझ का माद्यम है, हम अगर दो तीन भासाओं जानते हैं, तो दो तीन तरीके से हम उसका प्रसरन या प्रोसेस कर सकते हैं, तो अगर हम ये एक कक्षा है, उसमें दो तीन भासा के बच्चे हैं, तो एक दूसरे की भासा भी सीखेंगे, एक दू बुस्री भासा के संस्किति में जो सब्दा बली है उनके सब्द से किसी वस्तू या व्यक्त के गुर्दोस भी पता चलते हैं तो उस सब्द का ग्यान होगा माननों लो कि हमारे यहां कोई जड़ी पुटी मिलती है जिसे उतराकर्ण में है उस कड़बाली में कुमायनियों कोई नाम है अगर गड़बाली और खुमायनियों भासा खत्म हो जाएंगी तो उन जड़बुटीयों की पहचान और गुर्दोस भी खतम हो जाएंगे तो ये बहुत बड़ा नुकसान होगा और ये बच्चे अगर बहु भासिक्ता का एक माहौल हम बना लें अपनी कक्षा में बच्चे किसी भासा में बोलने और बात करने के लिए सुदंतर हो तो हमें ये एक तरीका संसाधन के रूप में इस्तिमाल हो सकता ह कि बहु कि बहुत संस्क्तिक बढ़ावा देने का सांस्क्तिक के साथ जुड़ा हुआ जो अन ग्यान भी जैसे मैने जड़ी उ इस प्रकार से विद्यार्थियों आपने देखा कि डॉक्टर कृष्टकान त्रिपाठी जी ने बहुत ही सहज तरीके से भारत ने विभिन्न सिक्षा नीती और त्री सूत्र जो फॉर्मूला है भाशा को ले करके उस पे बहुत आसान तरीके से और बहुत वस्तुनिष्ट त हन्यवाद करते हैं आपका हार्दिक आभार व्यक्त करते हैं त्रिपाठी सर नमस्कार नमस्कार सिचार्थियों